नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के तिरालीस और विद्यालयों में शुरू होंगे वोकेशनल कोर्स। बिहार का यह महिला थाना बना देश का नंबर वन थाना। साल के अंत तक हर भूमिहीन का होगा अपना घर। नीरा उत्पादन के लिए सरकार करेगी एक लाख रुपए की मदद। क्रिकेटर उमेश यादव से चौवालीस लाख रुपए की ठगी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार के तिरालीस और विद्यालयों में शुरू होंगे वोकेशनल कोर्स। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा राज्य के तिरालीस और स्कूलों में वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई शुरू करने के लिए स्कूलों में लैब बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन तिरालीस और स्कूलों में दो दो वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे। वहीं लैब बनाने के लिए परिषद के द्वारा स्कूलों को पाँच पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। मेरी जानकारी के अनुसार लैब निर्माण का काम मार्च तक पूरा किया जाना है, ताकि नए सत्र से स्कूलों में वोकेशनल कोर्स की पढ़ाई शुरू कर दी जाए। मालूम हो कि केंद्र सरकार की योजना के तहत राज्य के 33 जिलों के एक एक स्कूल में 2022 से वोकेशनल कोर्स की शुरुआत की जा चुकी है। बिहार का यह महिला थाना बना देश का नंबर वन थाना। बिहार की अरवल महिला थाना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए देश भर के सभी महिला थानों में नंबर वन घोषित की गई है। बता दें कि इसके लिए भारत सरकार की केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा आयोजित पुलिस महानिदेशक सम्मेलन में महिला थाना अध्यक्ष पूनम चौधरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा प्रमाण पत्र देते हुए सम्मानित भी किया गया। दरअसल भारत सरकार के केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा देश के सभी महिला थानों का सर्वे कराया गया था, जिसमें बिहार का अरवल महिला थाना टॉप तीन थानों में अपना स्थान हासिल किया और महिला थानों में नंबर वन घोषित हो गई। बता दें कि इससे पहले भी 2021 में अरवल जिले के रामपुर चौरम थाना देश के सर्वश्रेष्ठ दस थानों की सूची में शामिल हुआ था। वाणिज्य कर विभाग की पटना समेत अड़तीस स्थानों पर बड़ी कार्रवाई। वाणिज्य कर विभाग के केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की टीम के द्वारा पटना और गोपालगंज समेत राज्य के कई शहरों के अड़तीस गैर निबंधित मैरिज हॉल पर छापेमारी की गई। यह सभी वह मैरिज हॉल है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं थे। विजय विजय कुमार चौधरी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार दिसंबर में भी ऐसे कई मैरिज हॉल के खिलाफ पूरे राज्य में कार्रवाई की गई थी, जिसके फलस्वरूप 18 मैरिज हॉल द्वारा जीएसटी का निबंधन भी कर प्राप्त किया गया था। नीरा उत्पादन के लिए सरकार करेगी एक लाख रुपए की मदद। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने समाधान यात्रा के क्रम में बोधगया प्रखंड के इलड़ा गांव में नीरा उत्पादक समूह द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का निरीक्षण करने के बाद लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आप सभी नीरा उत्पादन कीजिए, इसके लिए सरकार की ओर से प्रत्येक परिवार को 10 लाख रुपए तक की मदद करवाई जाएगी और अगर जरूरत पड़ती है तो सरकार की ओर से और भी सहायता मुहैया कराई जाएगी। उन्होंने कहा कि नीरा उत्पादन से लोगों की आमदनी भी बढ़ रही है, इससे परिवार के साथ साथ राज्य की भी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और साथ ही नीरा के उपयोग से स्वास्थ्य भी बेहतर होगा। साल के अंत तक हर भूमिहीन का होगा अपना घर। बीते दिन गोराडीह के एक कार्यक्रम में शामिल हुए बिहार सरकार के राजस्व और भूमि सुधार सह गन्ना उद्योग मंत्री आलोक मेहता के द्वारा जानकारी देते हुए कहा गया कि इस साल के अंत तक राज्य में हर भूमिहीन व्यक्ति के पास अपना घर होगा। उन्होंने कहा कि वर्ष के अंत तक तमाम भूमिहीनों और गरीब को तीन से पाँच डिसिमल जमीन उपलब्ध कराते हुए उनको तमाम सुविधाओं के साथ बसाया जाएगा। सरकार के द्वारा बिजली, पानी और सड़क से लैस मल्टी स्टोरी भवन बनाकर बसाने की तैयारी की जा रही है और अगर सरकार को इसके लिए सरकारी जमीन नहीं मिल पाती है तो सरकार के द्वारा जमीन खरीद कर इसकी व्यवस्था की जाएगी। डीएलएड प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। बिहार सरकार और शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य में डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 से 25 के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि जारी कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन 25 जनवरी से शुरू कर दिया जाएगा, जो कि 8 फरवरी तक जारी रहेगा। मालूम हो कि यह परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से ली जाएगी और इस परीक्षा में कुल 120 प्रश्न पूछे जाएंगे। 30 जनवरी से अनिश्चितकालीन धरने पर बैठेंगे बीएसएससी के अभ्यर्थी। राजेंद्र नगर स्थित शाखा मैदान में बीएसएससी के अभ्यर्थियों की मांगों को लेकर आम सभा की बैठक की गई, जिसमें छात्र नेता सौरभ कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बीएसएससी की एक पाली की परीक्षा तो रद्द कर दी गई है, लेकिन अभी तक दो पालियों की परीक्षा रद्द करनी बाकी है। अपने इस मांग को लेकर आम सभा में यह निर्णय लिया गया है कि तेईस जनवरी को बिहार कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय जाकर ज्ञापन सौंपा जाएगा और इसके बाद भी मांग को पूरा नहीं किया जाता है तो तीस जनवरी से बीएसएससी के सभी छात्र अनिश्चितकालीन समय के लिए धरने पर बैठ जाएंगे। मालूम हो कि बीते साल दिसंबर में बीएसएससी की पाली का पेपर एग्जाम शुरू होने के एक घंटे बाद ही लीक हो गया था, जिसके बाद छात्रों के द्वारा मांग की जाने लगी कि इस परीक्षा की तीन पालियों को रद्द कर देना चाहिए। द दलाई लामा ट्रस्ट में मुख्यमंत्री राहत कोष में दी 20 लाख रुपए की राशि। दलाई लामा ट्रस्ट की ओर से सेक्रेटरी ट्रस्टी जेमफिल लुंधोप के द्वारा मुख्यमंत्री राहत कोष में राज्य के नागरिकों के कल्याण एवं पुनर्वास के लिए 20 लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की गई और साथ ही मुख्यमंत्री Nitish kumar के प्रयास को प्रशंसनीय बताया गया। वहीं मुख्यमंत्री के द्वारा द दलाई लामा ट्रस्ट की ओर से की गई पहल की सराहना करते हुए कहा गया कि परम पावन दलाई लामा के प्रति मैं अपना आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने बिहार और बिहार के लोगों के हित के लिए यह सहायता राशि प्रदान की है। वित्त मंत्री ने बताया इस माह जीएसटी कलेक्शन 650 करोड़ कैसे हुआ। हाल ही के दिनों में पूरे बिहार में वाणिज्य कर विभाग द्वारा रियल एस्टेट, कोचिंग संस्थान, इंश्योरेंस सेक्टर पर छापेमारी की गई है, जिसके अच्छे परिणाम दिख रहे हैं। बता दें कि इस माह में अब तक कर संगठन 650 करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। वहीं इस बारे में वित्त, वाणिज्य कर एवं संसदीय कार्य विभाग के मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा कहा गया है कि हाल ही के दिनों में वाणिज्य कर विभाग द्वारा कर संग्रहण हेतु बेहतर प्रयास किए गए हैं। उन्होंने कहा कि कर अपवांछना करने वाले सभी व्यवसायिक संगठन पर वाणिज्य कर विभाग पैनी नजर रख रहा है, इसलिए करदाताओं से अपील करता हूं कि वह नियमित रूप से समुचित कर का भुगतान करें और राज्य के विकास में सहभागी बने। सोनपुर मेले में बढ़ती ठंड ने फूकी जान। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला एक बार फिर से लौट आया है। मालूम हो कि यह मेला 7 नवंबर से शुरू होकर 6 दिसंबर तक खत्म हो गया था, जिसके बाद सरकारी मेला पूर्णतः खत्म हो गई थी और निजी दुकान चल रही थी। हालांकि बढ़ती ठंड ने एक बार फिर से सोनपुर मेला में जान भर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार मेला खत्म होने के बाद जहां 20 से 25 प्रतिशत तक की बिक्री होती थी, वहीं अब बढ़ती ठंड को देखकर बिक्री पंचानवे प्रतिशत तक हो गई है। इसके अलावा अब यहां पहले की अपेक्षा कपड़ों के रेट में भी कमी आ गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह मेला 2000 में कोविड 19 की वजह से दो वर्षों बाद लगाया गया था, जिस वजह से इस मेले में शुरुआत से लेकर अंत के दिनों तक लोगों की काफी भीड़ देखने को मिलती रही। मुख्यमंत्री ने लेमन ग्रास से बनी चाय की ली चुस्की। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar अपनी समाधान यात्रा के दौरान गया जिला पहुंचे, जहां उन्होंने बांके बाजार प्रखंड के बेला गांव में लेमन ग्रास की खेती को देखा और उसकी उपलब्धियां बताई। इसके साथ ही इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने लेमन ग्रास की चाय को भी पिया और कहा कि लेमन ग्रास बहुत ही फायदेमंद चीज है। उन्होंने बताया कि उन्होंने भी एक अन्य मार्ग में पटना में थोड़ी सी भूमि में 2006 में लेमन ग्रास की खेती लगाई है। विजय सिन्हा ने सीएम नीतीश को दी नसीहत। बीते दिन बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा मुख्यमंत्री Nitish kumar को नसीहत दी गई। उन्होंने कहा कि समस्या के समाधान के लिए मुख्यमंत्री गयासुर की प्रवृत्ति वाले लोगों को त्यागे और इसके साथ ही मुख्यमंत्री Nitish kumar को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरह बड़े हृदय से अपनी सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाने की पहल करनी चाहिए। राज्य में तैंतीस वर्षों से बड़े भाई और छोटे भाई की सरकार चल रही है, लेकिन राज्य में मौजूद पवित्र स्थलों का जीर्णोद्धार एवं पर्यटन के दृष्टिकोण से विकसित कर वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए कुछ नहीं किया गया है। जेडीयू का बीजेपी पर बड़ा अटैक। जेडीयू के पार्टी प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा बीजेपी पर अटैक करते हुए उनसे सवाल पूछा गया। नीरज कुमार ने पूछा कि क्या बीजेपी को अब अपने नेता और कार्यकर्ताओं पर भरोसा नहीं है। उन्होंने कहा कि जब भाजपा सरकार से अलग हुई थी तो कहा था कि वे अकेले समर्थ है, अब हम अपने कार्यकर्ताओं के दम पर बिहार में काम करेंगे। तो ऐसा क्या हुआ कि उपेंद्र कुशवाहा का इंतजार कर रहे हैं? भाजपा ने उपेंद्र कुशवाहा में ऐसा क्या देख लिया कि प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल उनके स्वागत के लिए खड़े हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह दावा किया है कि उपेंद्र कुशवाहा बीजेपी में नहीं जाएंगे क्योंकि Nitish kumar से उनके संबंध अच्छे हैं और पार्टी में भी उन्हें अच्छी जगह और सम्मान दिया गया है। वह अपना घर छोड़कर दूसरे के घर में नहीं जाने वाले हैं। क्रिकेटर उमेश यादव से 44 लाख रुपए की ठगी। बीते दिन पुलिस के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि भारतीय तेज गेंदबाज उमेश यादव से उनके दोस्त और उनके पूर्व मैनेजर ने कथित रूप से 44 लाख रुपए की ठगी कर ली है। बता दें कि यह ठगी महाराष्ट्र के नागपुर में उनके नाम पर एक प्लॉट खरीदने के नाम पर की गई है। इस बात की सूचना मिलने पर नागपुर निवासी उमेश यादव की शिकायत पर शैलेश ठाकरे के खिलाफ धोखाधड़ी के तहत भारतीय दंड संहिता की धारा 406 और 420 के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है। वहीं फिलहाल इस मामले को लेकर पुलिस की जांच चल रही है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कन्हैया कुमार, नुसरत बनो, विपिन दास, मृत्युंजय कुमार, प्रिंस कुमार पीयूष, दीपक कुमार, शंकर मुखिया, जीवनाथ मंडल, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, कविता कुमारी, कुमारी संजना, रविशंकर, अनवर करीम खान, मोटू रंगीला, नन्नू गोलू कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार विद्यालयों में वोकेशनल कोर्स की शुरुआत होने से बच्चों की पढ़ाई में कितना अंतर आएगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।